September 2023 का वृष राशिफल। वृषभ शुक्र ग्रह द्वारा शासित एक स्त्री प्रकृति की राशि है, जिसके स्वामी ग्रह शुक्र है। इस राशि के जातक भावुक स्वभाव के होते हैं और सुंदरता की ओर ज्यादा आकर्षित होते हैं। इन जातकों की कला, गीत संगीत में विशेष रुचि होती है। दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए हर क्षण तैयार रहते हैं और दोस्ती को बनाए रखने में भी सक्षम होते हैं। दोस्तों के बीच इनका मान सम्मान भी बहुत होता है। लंबी दूरी की यात्राओं में इनकी विशेष रुचि होती है। सितंबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार यह महीना वृषभ राशि के जातकों को लिए औसत रह सकता है, क्योंकि बृहस्पति राहु के साथ चंद्र राशि के बारहवें भाव में मौजूद है। वहीं मुख्य ग्रह शनि दसवें भाव में वक्री अवस्था में बैठे हैं और फिर बृहस्पति आठवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी के रूप में बारहवें भाव में मौजूद हैं। शुक्र पहले और छठे भाव के स्वामी के रूप में तीसरे भाव में वक्री अवस्था में 2 अक्टूबर 2023 तक मौजूद रहेंगे। वहीं बुध पांचवें और दूसरे भाव के स्वामी के रूप में पांचवें भाव में 1 अक्टूबर तक विराजमान है। वहीं मंगल जो ऊर्जा का कारक ग्रह है, वह सातवें और बारहवें भाव के स्वामी के रूप में पांचवें भाव में 3 अक्टूबर 2023 तक स्थित है। इस माह शनि वक्री अवस्था में दसवें भाव में और केतु छठे भाव में मौजूद है। ग्रहों की इस स्थिति के परिणामस्वरूप जातकों को करियर के क्षेत्र में कई बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। भाग्य का भी अधिक साथ देने की संभावना कम है। आपको अपने कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए अधिक मेहनत करने की जरूरत हो सकती है। करियर के क्षेत्र में सफलता हासिल करना संभव हो सकता है, लेकिन उसके लिए जातक को कठिन परिश्रम और निरंतर अभ्यास की जरूरत हो सकती है, क्योंकि करियर की रफ्तार इस माह काफी धीमी है। शनि ग्रह इन जातकों के लिए शुभ ग्रह है, जो नौवें और दसवें भाव को दर्शाता है। इस माह आपके खर्च भी बढ़ सकते हैं, क्योंकि बृहस्पति और राहु बारहवें भाव बैठे हैं। बारहवें भाव में राहु अचानक लाभ दे सकता है, लेकिन साथ ही साथ अनचाहा तरीके से हानि भी दे सकता है। स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो इस माह जातक को नींद की समस्या हो सकती है, क्योंकि राहु और बृहस्पति बारहवें भाव में बैठे हैं। वहीं प्रेम का ग्रह शुक्र वक्री गति में तीसरे भाव में मौजूद है। मंगल सातवें व बारहवें भाव के स्वामी के रूप में पांचवें भाव में 18 अगस्त 2023 तक मौजूद है।
बुध दूसरे और पांचवें भाव के रूप में चौथे भाव में स्थित है। ग्रहों की इस स्थिति के चलते जातकों को इस माह के दौरान अधिक खर्चों का सामना करना पड़ सकता है, जिससे आर्थिक जीवन थोड़ा डगमगा सकता है। वहीं बारहवें भाव में राहु की मौजूदगी के कारण जातकों को अपने स्वास्थ्य पर अधिक ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि सेहत को अनदेखा करने के कारण नींद की कमी की समस्या हो सकती है। सितंबर का महीना आपके लिए कैसा रहेगा और जीवन के विभिन्न क्षेत्रों जैसे परिवार, करियर, स्वास्थ्य, प्रेम आदि में आपको कैसे फल प्राप्त होंगे। कार्यक्षेत्र। सितंबर 2023 के मासिक rashifal के अनुसार करियर के क्षेत्र वृषभ राशि के जातकों को अधिक से अधिक मेहनत करने की जरूरत हो सकती है, तभी अच्छे परिणाम प्राप्त होने की संभावना है, क्योंकि इस माह शनि दसवें भाव में बैठे हैं और दसवां भाव करियर का भाव है, वहीं शनि एक चुनौतीपूर्ण ग्रह है। इस माह की पंद्रह तारीख के बाद शनि वक्री गति में आ जाएंगे, जिसका प्रभाव जातकों के करियर पर देखने को मिल सकता है। अचानक नौकरी में बदलाव व ट्रांसफर की संभावना बन सकती है। इसके साथ ही करियर के क्षेत्र में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा महीने के दूसरे भाग से ही राहु के साथ बृहस्पति चंद्र राशि के बारहवें भाव में मौजूद होगा, जिसके परिणामस्वरूप जातकों को करियर के क्षेत्र में लाभ प्राप्त करने के लिए देरी का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन दसवें भाव में शनि और पांचवें भाव के स्वामी के रूप में बुध पहले भाव में बैठे हैं, जिसके चलते आप करियर में अच्छा प्रॉफिट कमाने में सक्षम हो सकते हैं। इस माह के दौरान कार्यक्षेत्र में दबाव का सामना भी करना पड़ सकता है और उद्यमों में सफलता प्राप्त करने के लिए एक बेहतरीन योजना बनाने की आवश्यकता हो सकती है। व्यवसाय के क्षेत्र में आपके लिए समय बेहतरीन है। व्यापार में अच्छा रिटर्न मिल सकता है, क्योंकि बारहवें भाव में राहु के साथ बृहस्पति मौजूद है। आर्थिक सितंबर 2023 के मासिक rashifal के अनुसार वृषभ राशि के जातकों के लिए यह माह आर्थिक जीवन के लिहाज से मुश्किल भरा हो सकता है। राहु और बृहस्पति की बारहवें भाव में युति के कारण जातक के खर्चे बढ़ सकते हैं। राशि का स्वामी शुक्र की कमजोर स्थिति के परिणाम स्वरूप अधिक खर्च हो सकते हैं और नुकसान भी जातकों को झेलना पड़ सकता है। साथ ही दूसरे भाव के स्वामी के रूप में बुध महीने के आखिरी में वक्री गति में आ जाएंगे और जिसके कारण पैसों का नुकसान होने की संभावना हो सकती है। व्यापार के क्षेत्र में भी जातक को अधिक लाभ होने की संभावना कम हो सकती है। जातक को कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ सकता है। संभावना है कि आपको सहयोग की कमी और सही योजना न बनाने के कारण व्यापार में नुकसान उठाना पड़ सकता है। इस महीने बेहतर और अच्छा मुनाफा प्राप्त करना संभव नहीं हो सकता है।
स्वास्थ्य। सितंबर 2023 के मासिक rashifal के अनुसार इस माह वृषभ राशि जातकों को स्वास्थ्य में औसत परिणाम प्राप्त हो सकते हैं, क्योंकि इस माह बृहस्पति राहु के साथ बारहवें भाव में मौजूद है। वहीं छठे व पहले भाव का स्वामी शुक्र इस माह के दौरान कमजोर स्थिति में मौजूद है, जिसके परिणामस्वरूप जातक भावुक हो सकते हैं। साथ ही उच्च रक्तचाप और पाचन संबंधी स्वास्थ्य समस्याओं से परेशान हो सकते हैं। दसवें भाव में शनि की मौजूदगी जातक को भरपूर ऊर्जा प्रदान कर सकता है, लेकिन चौथे भाव पर शनि की दृष्टि सेहत के मामले में सुख सुविधाओं में कमी ला सकता है। वहीं चंद्र राशि के संदर्भ में शनि एक शुभ ग्रह है, जिसके कारण जातक को कई बड़ी स्वास्थ्य समस्या परेशान नहीं कर सकने की संभावना है। शनि इस माह पंद्रह तारीख से वक्री अवस्था में रहेगा, जिसके कारण सेहत के मामले में जातक को उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन कोई बड़ी समस्या का सामना नहीं करना पड़ सकता है। प्रेम व वैवाहिक। सितंबर 2023 के मासिक rashifal के अनुसार जो जातक प्रेम के बंधन में बंधे हैं, उनके लिए यह माह कुछ खास रहने वाला प्रतीत नहीं हो रहा है। पार्टनर के साथ आपसी समझ की कमी हो सकती है। इस माह शादी और सगाई के योग बनते नजर नहीं आ रहे हैं। शुक्र जो कि प्यार और आकर्षण का ग्रह है, इस माह कमजोर स्थिति में है, जिसके परिणामस्वरूप प्यार और शादी के लिए यह समय ज्यादा फलदायी नहीं हो सकता है। बारहवें भाव में बृहस्पति और राहु की युति के कारण प्यार के बंधन में बंधे जातकों के बीच सुख की कमी महसूस हो सकती है। वहीं जो जातक शादी की योजना बना रहे हैं, उन्हें यह योजना आगे के लिए टाल देना चाहिए। जो जातक शादीशुदा है, उनके लिए भी यह महीना वैवाहिक जीवन के लिए थोड़ा मुश्किल भरा हो सकता है, क्योंकि आपसी विचारों के सामंजस्य का अभाव पाया जा सकता है। सुखी वैवाहिक जीवन के लिए जातक को अच्छा तालमेल बैठा कर रखना आवश्यक है। इससे रिश्ते में स्थिरता और सकारात्मकता बनी रह सकती है। पारिवारिक। सितंबर 2023 के मासिक rashifal के अनुसार इस माह राहु के साथ बृहस्पति की मौजूदगी के चलते जातकों को पारिवारिक जीवन में कई चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। दूसरे भाव के स्वामी के रूप में बुध वक्री गति में मौजूद है, जिसके परिणामस्वरूप परिवार में कुछ समस्याओं के चलते सदस्यों के बीच विवाद व बेवजह की बहस हो सकती है, जिसके कारण परिवार में खुशियों की कमी महसूस हो सकती है। परिवार में खुशियां बरकरार रखने के लिए सदस्यों के बीच अच्छे सामंजस्य बैठाने की जरूरत हो सकती है। दूसरे भाव के स्वामी के रूप में बुध चौथे भाव में बैठे हैं, जिसके कारण परिवार के सदस्यों के बीच शांति बनाए रखने के लिए जातक को अधिक जिम्मेदारी उठानी पड़ सकती है।
उपाय: रोजाना 108 बार दुर्गाय नमः मंत्र का जाप करें। राहु के लिए शनिवार को हवन यज्ञ करें। प्रतिदिन शु शुक्राय नमः मंत्र का 24 बार जाप करें।